Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम General Awareness के इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह General Awareness की सीरीज का पार्ट 122 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, take risk in your life, if you win you can lead, if you lose you can guide. इसका मतलब दोस्तों यह है कि अपने जीवन में जोखिम ले लो, अगर आप जीत गए तो आप नेतृत्व कर सकते हैं, यदि आप हार गए तो आप गाइड कर सकते हैं। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मकड़ियों में कितनी जोड़ी आँखें होती हैं, बताइए। तो दोस्तों वह होती है चार। ओके, अधिकांश जो मकड़ियां हैं दोस्तों, मकड़ियों में चार जोड़ी यानी कि आठ आँखें होती हैं। और मकड़ियां संघ जो है आर्थ्रोपोडा के प्राणी हैं। मकड़ियां जो है उदर के पश्च भाग में स्थित ग्रंथियों के स्राव से जाल बनाती हैं। दोस्तों इसमें सटीक कुछ नहीं है, कुछ को जो है केवल छः, कुछ को चार और किसी को केवल क्या होता है, एक ही होती है आंखें। ठीक है, इसमें दोस्तों अलग-अलग हुआ है तो आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव मोलास्क परिवार से संबंधित है, बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है घोंगा। ओके, घोंगा संघ जो है दोस्तों मोलास्क के गैस्ट्रोपोडा वर्ग का प्राणी है। इनके शरीर के चारों ओर देह भित्ति के वलन से बना मेटल होता है, जो प्राय एक कैल्शियम युक्त कवच का स्रावण करता है। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मगरमच्छ के बच्चे को क्या कहा जाता है, बताइए दोस्तों। तो वह कहलाता है हैचलिंग। ओके, कोडलिंग जो है दोस्तों किसके बच्चे को कहा जाता है बताइए। तो वह है दोस्तों कोड मछली। नेक्स्ट है गोसलिंग, तो वह कहलाता है दोस्तों हंस के बच्चे। उसके बाद है फिगरलिंग। दोस्तों ये कौन होते हैं, ये जो है मछली के बच्चे होते हैं या इन्हें जो है फिगरलिंग या फ्राई कहा जाता है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रीढ़ की हड्डी वाला यानी वर्टिब्रेट जीव कौन सा है, बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है कीवी। ओके दोस्तों कीवी जो है रीढ़ की हड्डी वाला यानी कि वर्टिब्रेट जीव है और ये पक्षी जो है वर्ग अर्थात एविस के अंतर्गत आता है और ये प्राय जो है न्यूजीलैंड में पाया जाता है तथा उड़ने में जो है ये दोस्तों असमर्थ होता है। जबकि दोस्तों जो स्पंज होता है ये पोरीफेरा वर्ग का प्राणी है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सील मछली द्वारा किए गए आवाज को क्या कहते हैं? तो दोस्तों वह कहलाता है बार्क। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शिगमो क्या है? बताइए दोस्तों। तो वह है गोवा का वसंत ऋतु का महोत्सव। ओके दोस्तों, गोवा में जो है प्रत्येक वर्ष में वसंत ऋतु में रंग, संस्कृति और खान पान का उत्सव, जिसे क्या कहता है? शिगमो। शिगमो मनाया जाता है और इस दौरान जो है पूरे राज्य में परेड के माध्यम से पारंपरिक लोक नृत्य और पौराणिक दृश्यों का चित्रण आकर्षक का प्रमुख केंद्र होता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है चंडीगढ़। ओके, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शहरी योजनाबद्धता और वास्तु स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध चंडीगढ़ आधुनिक भारत का प्रथम योजनाबद्ध शहर है। और चंडीगढ़ के मुख्य वास्तुकार कौन है? ली कार्बुजियर। और उन्होंने जो है दोस्तों 1950 के दशक में इस शहर की रूपरेखा, जो रूपरेखा थी उसके लिए कार्य किया है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इलाहाबाद के त्रिवेणी संगम की तीन नदियों में से निम्नलिखित कौन सी भूमि नदी भूमिगत नदी है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है सरस्वती। और दोस्तों ये इलाहाबाद नहीं, ये प्रयागराज है, करेक्ट कर लीजिएगा इसको। दोस्तों प्रयागराज में जो है तीन नदियों का संगम है जिसे त्रिवेणी कहा जाता है। और ये जो है गंगा यमुना नदी की संगम जो स्पष्ट रूप है उससे दिखाई पड़ता है। परंतु दोस्तों जो सरस्वती नदी है उसको अदृश्य रूप में संगम में समाहित माना जाता है। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं share is is the best way of learning, तो शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुंभ का मेला मध्य प्रदेश के इन शहरों में से किस में लगता है? तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे वह होता है उज्जैन में। ओके दोस्तों, कुंभ का जो मेला है मध्य प्रदेश के उज्जैन में मनाया जाता है। बारह वर्षों के अंतराल पर यह जो पर्व है तब मनाया जाता है। और जब बृहस्पति सिंह राशि पर स्थित रहता है, पवित्र शिप्रा नदी में पुण्य स्नान की प्रक्रिया चैत्र मास की पूर्णिमा से प्रारंभ होती है और पूरे मास में वैशाख पूर्णिमा के अंतिम स्नान तक भिन्न भिन्न तिथियों में संपन्न होती है। इस स्नान पर्व को क्या कहा जाता है? वह कहलाता है सिंहस्थ कुंभ। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डैश कुमाऊं की पहाड़ियों के रोमांटिक नृत्य में से एक है जो अक्सर शादियों और वसंत ऋतु में किया जाता है। बताइए दोस्तों।
तो वह है छपेली। ओके, छपेली नृत्य जो है कुमाऊं का सबसे अधिक चहेता नृत्य है और ये चंचल गति या क्षिप्रता से युक्त लोक नृत्य है। और इसके अलावा ये जो है विशुद्ध लोक नृत्य ना होकर नृत्य गीत है। जिस गीत में स्त्रियों का प्रसंग वर्णित हो वहाँ इसे छपेली कहा जाता है। इसका आयोजन जो है शादियों, खेलों और मेलों में होता है और ये प्रेम और श्रृंगार प्रधान नृत्य है। झोरा नृत्य जो है दोस्तों समुदाय जो है झोरा समुदाय, इनके द्वारा वसंत के आगमन में सुबह या शाम किया जाने वाला नृत्य है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1893 में विश्व की धर्म संघीय संसद में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो दोस्तों उनका नाम है स्वामी विवेकानंद। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने हिंदू धर्म के कई अनुष्ठानों के खिलाफ प्रचार किया था, जैसे कि मूर्ति पूजा, जन्म से जाति, पशु बलि और वेदों को पढ़ने के लिए महिलाओं पर प्रतिबंध? बताइए दोस्तों उनका नाम क्या है? तो वह थे स्वामी दयानंद सरस्वती। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1884 में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना पुणे में किसके द्वारा की गई थी? बताइए दोस्तों। तो उनका नाम है विष्णु शास्त्री चिपलूणकर और बाल गंगाधर तिलक। याद रखिएगा दोस्तों, डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी इसकी स्थापना हुई थी 1880 में और न्यू इंग्लिश स्कूल के प्रारंभ के साथ पुणे में की गई थी। और इसके अलावा 1884 में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी औपचारिक रूप से गठित की गई और इस संस्था के संस्थापकों में से जिनका नाम है वीपी चिपलूणकर, बीजी तिलक और एमबी नामजोशी, ये सब प्रमुख थे। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से एक सामाजिक सिद्धांत क्या है जो यह समझने का प्रयास करता है कि क्यों समाज विभिन्न सामाजिक संस्थाओं के बीच संबंधों पर ध्यान केंद्रित पर कार्य करता है कि समाज निर्माण हो। बताइए दोस्तों, समाज का निर्माण हो क्या है वह? तो दोस्तों वह है संरचनात्मक व्यवहारिकता। ठीक है, समाज संरचनात्मक व्यवहारिकता जो है दोस्तों समाजशास्त्र की प्रमुख अवधारणा है। समाजशास्त्र में प्रत्यक्षवाद के साथ ही जो है व्यवहारिक सोच का एक विशेष स्थान रहा है और संरचनात्मक व्यवहारिता के सिद्धांत के समर्थक ये मानते हैं कि समाज की क्रियाएं जो है व्यवस्थित तरीके से चलती है और इसलिए वह समाज को एक व्यवस्था के रूप में देखते हैं। समाज के जो ये विभिन्न तत्व है एक संपूर्ण व्यवस्था का प्रतिनिधित्व करते हैं और समाज जो है एक संपूर्ण व्यवस्था है जिसके व्यवस्थित स्वरूप को बनाए रखने में विभिन्न समूहों और संस्थाओं का महत्वपूर्ण योगदान होता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आत्मसम्मान का अभिमान एक ऐसा अभिमान है जिसका लक्ष्य एक समाज निर्मित करना है जहां पिछड़ी जातियों को भी समान मानव अधिकार प्राप्त हो। इसकी शुरुआत किसने की थी, बताइए दोस्तों। तो वह की थी ईवी रामसामी ने। ओके, ईवी रामसामी नायकार जो है इनका जन्म हुआ था 1879 में और इन्होंने प्रारंभ में कांग्रेस में भाग लिया और 1923 में वायकोम मंदिरों में हरिजनों के प्रवेश को लेकर इन्होंने आत्मसम्मान आंदोलन चलाया। और ईवी रामसामी तमिल राजनेता और सामाजिक कार्यकर्ता थे और द्रविड़ आंदोलन को शुरू करने का श्रेय इन्हीं को जाता है। इनके समर्थक इन्हें पेरियार संबोधन से क्या करते हैं, संबोधित करते हैं और इन्होंने जो है सामाजिक समानता पर बल दिया और इन्होंने कुदी अरासु नामक तमिल साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन भी किया था। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोकसभा के संदर्भ में सदन के नेता का अर्थ क्या है, बताइए दोस्तों। तो वह होता है प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री द्वारा नामित मंत्री। ओके दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर ए के अनुसार राष्ट्रपति जो है लोकसभा में बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त करता है और किसी भी सदन का नेता उस सदन का सदस्य ही होता है। यदि प्रधानमंत्री लोकसभा का सदस्य नहीं होता तो लोकसभा में सदन का नेता किसी मंत्री को बनाया जाता है जो लोकसभा का भी सदस्य हो। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिक्किम कब भारत का एक राज्य बना था? तो दोस्तों वह बना था 1975 में। ओके दोस्तों, संविधान के 35वें संशोधन 1974 के द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ में सह राज्य का दर्जा प्रदान किया गया और 36वें संविधान संशोधन यानी 1975 द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ में 22वें राज्य के रूप में प्रवेश दिया गया था। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गोवा को महाराष्ट्र राज्य में विलय का विकल्प किस वर्ष दिया गया था? बताइए दोस्तों। तो वह दिया गया था 1967 में। ओके, वर्ष 1967 में गोवा को महाराष्ट्र राज्य में विलय का विकल्प दिया गया था और 1967 में वहाँ जनमत संग्रह हुआ और गोवा के लोगों ने केंद्र शासित प्रदेश के रूप में रहना पसंद किया और कालांतर में 30 मई 1987 को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया और इस प्रकार जो है गोवा भारतीय गणराज्य का 25वां राज्य बना था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य में एक केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासनिक प्रमुख को क्या कहा जाता है? बताइए दोस्तों। तो वह कहलाता है उपराज्यपाल। ओके। केंद्र शासित प्रदेश या संघ राज्य क्षेत्र या संघ क्षेत्र भारत के संघीय प्रशासनिक ढांचे की उपराष्ट्रीय प्रशासनिक इकाई है और भारत के राज्यों की अपनी चुनी हुई सरकारें होती हैं, लेकिन केंद्र शासित प्रदेशों में सीधे सीधे भारत सरकार का शासन होता है और भारत का राष्ट्रपति जो है हर केंद्र शासित प्रदेश का एक सरकारी प्रशासक या उपराज्यपाल नामित करता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री बनने हेतु न्यूनतम आयु अर्हता क्या है? बताइए दोस्तों। तो वह होती है 25। ओके। राज्य विधानसभा में सदस्य के लिए सादृश्य उपबंध लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 की धारा छत्तीस दो के साथ पठित संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर का में विद्यमान है और सामान्यतः जो मुख्यमंत्री है राज्य विधानसभा में बहुमत दल का नेता होता है। चूँकि इसका सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र जो है 25 वर्ष निर्धारित की गई है। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top 20 MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।